My name is Umesh Paliwal, I am the co founder of UnlistedZone. Friend, जैसा कि आपको पता है, HDFC bank ने कल अपने नतीजे दिए और दो Unlisted companies हैं जो सब्सिडरी हैं HDFC bank की, एक है HDB Financial और दूसरी है HDFC Securities. तो जब भी HDFC bank अपने नतीजे BSE NSE publish करता है तो वहां से हमें इंफॉर्मेशन मिल जाती है, क्योंकि वहां पर इसको एज ए कंसोलिडेटेड रिजल्ट भी अपने दिखाने पड़ते हैं, जहां पर ये HDFC Financials और HDB Financial और HDFC Securities के नतीजे देता है। तो देख लेते हैं आ, कैसे नतीजे रहे हैं। सबसे पहले बात करूं HDB Financial की। जैसा कि आपको पता है, पिछले एक साल में because of Covid जितनी भी फाइनेंशियल कंपनी थी, स्पेशली जो माइक्रो लोन्स देती थी या जो कंज्यूमर लोन्स देती थी, उनको बड़ी दिक्कतें हुई थी। स्मॉल फाइनेंस बैंक की आपने हालत देखी है, किस कितनी हालत खराब हुई थी पिछले एक साल में। तो HDB Financials की हालत भी खराब हुई थी, एनपीए बढ़े थे, लेकिन अब इकॉनमी इंप्रूव हो रही है। आपको पता है इकॉनमी ओपन अप हो रही है हर चीज़ के लिए। तो देखते हैं कि इस क्वार्टर इसने कैसा परफॉर्म किया है। अगर मैं लोन बुक की बात करूं तो लगभग साठ हजार करोड़ की लोन बुक है एज ऑन thirty nine two zero two one, यानी तीस नौ दो हज़ार इक्कीस की जो इनकी बैलेंस शीट बनी है तो उस पर टोटल लोन बुक स्टैंड है साठ हजार करोड़ का, जो कि लास्ट ईयर था five nine seven seven four, यानी कुछ ज्यादा खास ग्रोथ नहीं हुई है। और वो एक्सपेक्टेड भी था, क्योंकि पिछले एक साल में नए लोन तो बहुत कम बांटे गए हैं। जो लोन आपने दिए हैं उनकी रिकवरी पे हर कंपनी ने, हर बैंक ने, हर एनबीएफसी ने, हर स्मॉल फाइनेंस बैंक ने फोकस किया था, तो वहां कुछ इसमें ग्रोथ नहीं नजर आती है, वो ऑब्वियस भी है। अगर मैं लिक्विडिटी कवरेज की बात करूं तो 157 का लिक्विडिटी कवरेज है, which is very healthy as per RBI. अगर मैं रेवेन्यू की बात करूं, देखो 1900 करोड़ का रेवेन्यू क्लॉक किया इस क्वार्टर में, जो कि लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में 1700 करोड़ का था, यानी 200 करोड़ का रेवेन्यू इंक्रीज हुआ है। अगर मैं जंप की बात करूं परसेंटेज में तो 12% का जंप है, यानी हमें लगता है कि अब धीरे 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 सिचुएशन इंप्रूव हो रही है। अगर मैं ऑपरेशन प्रॉफिट की बात करूं बिफोर प्रोविजनिंग एंड कंटीजेंसी, क्योंकि क्या होता है आरबीआई की गाइडलाइंस है कि अगर आपके एनपीए बढ़ते हैं तो आपको कहीं ना कहीं प्रोविजनिंग कंटीजेंसी करनी पड़ती है अपनी पीएलएल के अंदर, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट के अंदर। तो उससे पहले जो ऑपरेशन प्रॉफिट है, मतलब 1900 करोड़ का तो रेवेन्यू है, अब इनके एम्प्लॉय के खर्चे होंगे या बाकी खर्चे होंगे, अदर एक्सपेंसेस, तो वो अगर देखा जाए तो ऑपरेशनल इसने जो प्रॉफिट कमाया वो 885 करोड़ का कमाया, जो कि सेम क्वार्टर में लास्ट ईयर था 816 का, यानी कहीं ना कहीं वहां पे भी इंप्रूवमेंट हो रही है। अगर मैं प्रोविजनिंग एंड कंटीजेंसी की बात करूं तो 629 करोड़ का टोटल कंटीजेंसी किया है इन्होंने क्वार्टर टू एफ वाई 2022 में, यानी जो इनके एनपीए हैं उसको, उसकी जो कंटीजेंसी है उसके लिए इन्होंने 629 करोड़ का टोटल एक्सपेंस बुक किया है इस क्वार्टर में, जो कि लास्ट ईयर था 929, यानी वहां पे भी कहीं ना कहीं जो है जो कंटीजेंसी एंड प्रोविजनिंग है वो धीरे धीरे कम हो रही है, यानी इसका मतलब अब एनपीए जो लेवल्स भी धीरे धीरे कम हो रहे हैं। अगर मैं क्वार्टर की बात करूं तो इस क्वार्टर में 191 करोड़ का पैट जनरेट किया है, जो कि लास्ट ईयर कितना था 85 crore. That means the company was in loss last year and now they have come into the profit. That means the condition are improving.
And if I talk about the gross stage 3 NPA, it stands at 6.1% as compared to 8.1 last year. That means there is a improvement in 200 basis point in NPA as well. So we can conclude that HDB Financial is doing really good now, but we have to see another two quarters to come to the conclusion that now the economy is opening up and the problems that has been faced by uh, NBFCs, the banks uh, and the small finance banks is slowly deteriorating, right? अब जल्दी से देख लेते हैं HDFC Securities ने कैसा परफॉर्म किया है। जैसा आपको पता है कि पिछले एक साल में स्टॉक मार्केट के अंदर बूम रहा है और जब भी स्टॉक मार्केट के अंदर बूम रहता है तो जो ब्रोकर्स होते हैं वो सब सारा पैसा कमाते हैं। आपने रिजल्ट देखे जीरोधा के, हालांकि unlisted कंपनी है, आप रिजल्ट देखिए एंजल ब्रोकिंग के, कैसा परफॉर्मेंस किया है, शानदार रिजल्ट दिए, शानदार शेयर ने परफॉर्मेंस दी है। सीडीएसएल जो कि डिपॉजिटरी है हमारी, जो डीमैट होल्ड डीमैट होल्ड करती है, शेयर्स को डीमैट फॉर्म में होल्ड करती है, उसके रिजल्ट आप देखिए। एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो unlisted शेयर है उसकी आप परफॉर्मेंस देखिए। बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो लिस्टेड है एनएसई पे, उसकी आप परफॉर्मेंस देखिए। यानी ओवरऑल देखा जाए तो मार्केट से रिलेटेड जितने भी कंपनीज हैं जो कोई ना कोई सर्विसेज दे रही है, उन्होंने शानदार परफॉर्म किया है। अब देखिए HDFC Securities की बात करते हैं, इन्होंने क्लॉक किया 433 करोड़ का revenue as compare to 344 crore same quarter last year, that means 42% jump in revenue. ठीक है, अगर मैं पैट की बात करूं, 240 करोड़ का पैट इस क्वार्टर जनरेट किया है, जो कि 165 करोड़ था लास्ट ईयर। तो अगर मैं 250 करोड़ का पैट पकड़ूं और इसको पिछले दो पिछले क्वार्टर में भी लगभग 250 करोड़ का पैट आया था, तो लगभग लगभग हजार करोड़ का PAT HDFC Securities generate कर सकता है इस साल। You can imagine the kind of the kind of growth they are putting up. अगर मैं ईपीएस की बात करूं तो डेढ़ सौ रुपए का ईपीएस है इस क्वार्टर का। अगर उसको भी हम फोर टाइम्स कर दें तो लगभग लगभग इस साल हम जो उम्मीद है छह सौ रुपए का ईपीएस लगभग आएगा HDFC Securities का। अब थोड़ी सी वैल्यूएशन की बात कर लें, HDB Financial की वैल्यूएशन अभी हम नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमारे पास उसकी बैलेंस शीट अवेलेबल नहीं है। So it's very difficult to find out what is the current net worth. So वहां से बुक वैल्यू निकल सकती है क्योंकि वो प्राइस टू बुक पे वैल्यू होते हैं, लेकिन जो रेट पर अवेलेबल है थोड़ा सा हायर एंड पे लगता है। अगर मैं HDFC Securities की बात करूं तो लगभग लगभग हजार करोड़ का पैट मानते हैं कि हजार करोड़ का पैट लगभग आएगा, एस्टिमेट है, और छह सौ रुपये का ईपीएस पकड़ते हैं। तो करंट मार्केट प्राइस लगभग अट्ठारह हजार रुपये का पर शेयर unlisted मार्केट के अंदर मिल रहा है। तो अगर हम उसको डिवाइड करते हैं तो लगभग थर्टी एक्स का पीई इसको मिलेगा। अगर मैं इसके नियरेस्ट पीयर की बात करूं unlisted मार्केट के अंदर तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज है जो करंटली ट्रेड कर रहा है चौबीस एक्स पे। तो अगर उससे कंपेयर करें तो हमें लगता है कि थोड़ा सा ओवर वैल्यूड अभी भी HDFC Securities दिखता है। पंद्रह हजार के आसपास अगर प्राइस आता है तो that's a good price to enter because the kind of performance the company has given is really really well. So hope you have liked this video. Thank you.